सब्सक्राइब कीजिए Asset Yogi चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार, मेरा नाम मुकुल है और Asset Yogi में आपका स्वागत है, जहां हम फाइनेंस की नॉलेज को लॉक नहीं अनलॉक करते हैं। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Letter of Credit के बारे में। काफी सारे सब्सक्राइबर्स ने ऑलरेडी रिक्वेस्ट की है कि Letter of Credit के बारे में एक डिटेल्ड वीडियो बनाइए, तो इस वीडियो में हम थोड़ा सा कंसेप्ट समझेंगे और देखेंगे ये कैसे काम करता है। मैंने अपने पिछले वीडियो में Bank Guarantee के बारे में डिस्कस किया था, तो अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो उसको जरूर देख लीजिए। Letter of Credit भी Bank Guarantee की तरह ही एक non fund based credit facility है, लेकिन ये उससे एकदम डिफरेंट होती है। इसमें काफी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, Bank Guarantee और Letter of Credit को सेम ही समझने लगते हैं, लेकिन ये दो अलग-अलग फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स हैं और इनका पर्पस भी डिफरेंट है। फॉर एग्जाम्पल, आप मान लीजिए कोई बायर है, आप कुछ सामान खरीदना चाहते हैं किसी सेलर से, और वो हो सकता है आपके सिटी में ही ना हो, कहीं आपसे दूर रहता है, या फिर हो सकता है आपके कंट्री में ही नहीं रहता। आप लेट से इंडिया में रहते हैं और आप चाइना से import करना चाहते हैं कुछ कंप्यूटर इक्विपमेंट्स, तो ऐसे केस में आपको सेलर पे भरोसा करने में बहुत मुश्किल होगा और सेलर को आपके ऊपर भरोसा करने में थोड़ा सा मुश्किल होगा। यह भी हो सकता है कि आपके पास इमीडिएटली फंड्स ना हो ट्रांसफर करने के लिए, तो अब गुड्स तो भेजेगा नहीं सेलर आपके पास बिना पैसे लिए, और आप भी पैसे देंगे नहीं बिना गुड्स लिए। तो ऐसे में एक थर्ड पार्टी का इस्तेमाल किया जाता है, बैंक्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पे दो तीन बैंक्स इन्वॉल्व होते हैं इस कंसेप्ट के अंदर। तो ये किस तरीके से क्रेडिट फैसिलिटी यूज की जाती है या अरेंज की जाती है, इसी के बारे में हम थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे आपको ये कंसेप्ट पूरा अच्छे से समझ में आ जाए। चलते हैं सीधा ब्लैक बोर्ड की तरफ। तो चलिए समझ लेते हैं Letter of Credit क्या होता है, किस तरीके से ये पूरा प्रोसेस काम करता है। सेम एग्जांपल ले लेते हैं जो हमने स्टार्टिंग में लिया कि आप मान लीजिए एक बायर हैं इंडिया के अंदर, आप कंप्यूटर इक्विपमेंट import करना चाहते हैं लेट से चाइना से, तो आप एक दूसरे को ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं। बायर और सेलर एक दूसरे को ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं। बायर को लगेगा कि अगर मैंने पैसे पहले भेज दिए तो हो सकता है मेरे को गुड्स टाइम पे ना मिले, और सेलर को लगेगा हो सकता है मेरी पेमेंट टाइम पे ना हो। तो ऐसे में Letter of Credit काफी अच्छा यूजफुल होता है, जो एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होता है, एक बैंक इसको इशू करता है और इस फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के थ्रू एक तरीके की गारंटी हो जाती है कि बायर सेलर को पे करेगा, और इनफैक्ट ये बैंक ही पे कर देता है इस अमाउंट को जैसे ही कुछ क्राइटेरिया मीट होते हैं। तो सेलर को क्राइटेरिया मीट करने हैं, बेसिकली उसको गुड्स को शिप करना है और डॉक्यूमेंट्स को प्रेजेंट करना है। तो अब ये किस तरीके से पूरा प्रोसेस ऑपरेट होता है, किस, किस तरीके के बैंक्स इन्वॉल्व होते हैं, वो सारा समझ लेते हैं। तो सबसे पहले जो बायर है वो एक तरीके से एप्लीकेंट हो गया यहाँ पे, क्योंकि वो Letter of Credit को इशू करवाएगा।
तो एप्लीकेंट जो है वो अपने बैंक के पास जाएगा और जिस बैंक से वो Letter of Credit की रिक्वेस्ट करेगा उसे हम opening bank बोलते हैं या फिर issuing bank बोलते हैं। तो वहां पे वो अपनी रिक्वेस्ट करेगा Letter of Credit की। तो ये पहला प्रोसेस का पहला पार्ट हो गया, पहला स्टेप। नेक्स्ट स्टेप में एडवाइजिंग बैंक होगा जो बेनिफिशियरी का बैंक होगा, बेनिफिशियरी मतलब सेलर, राइट। तो एडवाइजिंग बैंक को ये Letter of Credit opening bank send कर देगा। तो ये हमारा सेकंड स्टेप के अंदर Letter of Credit advising bank के पास पहुंच जाएगा। एडवाइजिंग बैंक उसकी ऑथेंटिसिटी चेक करेगा यहां पे। अब ऑथेंटिसिटी के अंदर वो सारी चीजें चेक करेगा, नाम वगैरह सही है, प्रोडक्ट नेम और ये सारी चीजें Letter of Credit के अंदर चेक करी जाएंगी। फिर एडवाइजिंग बैंक उस Letter of Credit को सेलर के पास भेज देगा। अब सेलर को पक्का यकीन हो जाता है, यहां पे ट्रस्ट बिल्ड हो जाता है कि क्योंकि अब एप्लीकेंट ने या बायर ने Letter of Credit भेज दिया है, that means he is very serious about it. तो इसके बाद ये यहां से गुड्स को शिप कर देगा। तो Letter of Credit एक तरीके से ये मान के चलिए कि उसको ऑलमोस्ट ये यकीन हो गया है कि अब मेरे पैसे कहीं नहीं जा रहे हैं, मुझे पैसे हंड्रेड परसेंट मिल जाएंगे, क्योंकि अब बैंक्स इन्वॉल्व हो गए हैं यहाँ पे, राइट। तो यहाँ पे वो अपने गुड्स को शिप कर देगा। तो यहाँ पे थर्ड पार्ट में तो हमने देखा कि ये Letter of Credit सेलर को मिल गया। फोर्थ स्टेप के अंदर ये गुड्स शिप हो जाएंगे। अभी ये रास्ते में ही है, लेट से खाली शिप हुए हैं, अभी बायर के पास नहीं पहुंचे क्योंकि चाइना से इंडिया में आने में टाइम लगेगा, राइट। लेकिन ये हमारा प्रोसेस चलता रहेगा डॉक्यूमेंट्स का। तो इसके बाद जो सेलर है अब यहां पे उसको Bill of Lading मिलेगा। Bill of Lading main document होता है जब भी कोई गुड्स export किए जाते हैं किसी भी कंट्री से, तो Bill of Lading जो होगा उस डॉक्यूमेंट को ले जाके वो नॉमिनेटेड या negotiating bank के पास जाएगा। नॉमिनेटेड या negotiating bank एक सेपरेट बैंक भी हो सकता है और एडवाइजिंग बैंक दोनों सेम भी हो सकते हैं, और nego, negotiating bank एक सेपरेट भी हो सकता है। negotiating bank का क्या मकसद है, वो ये जो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं शिपिंग डॉक्यूमेंट्स, इनको चेक करता है। तो यहाँ पे जो ये Bill of Lading प्रेजेंट किया जाएगा इसके अंदर सारी एक्यूरेसी चेक करेगा कि प्रॉपरली गुड्स को शिप किया गया है कि नहीं LC के हिसाब से। उसके बाद ये जो negotiating bank होता है या फिर नॉमिनेटेड बैंक होता है, ये पेमेंट कर देता है बेनिफिशियरी को। तो बेनिफिशियरी को यहां पे पेमेंट हो जाती है। तो ये हमारा हो गया पांचवां स्टेप। तो पांचवें स्टेप में डॉक्यूमेंट्स चेक कर लिए negotiating bank ने और पेमेंट कर दी बेनिफिशियरी को। उसके बाद negotiating bank opening bank के पास डॉक्यूमेंट्स भेज देता है और पेमेंट की डिमांड करता है। तो यहां पे पेमेंट की डिमांड की जाएगी। फिर opening bank ये सारे डॉक्यूमेंट्स एप्लीकेंट के पास भेजेगा और उसका अप्रूवल लेगा कि सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स एग्जैक्टली ठीक हैं कि नहीं, सारे प्रोडक्ट्स जिस हिसाब से उन्होंने मंगाए थे वो एज इट इज शिप कर दिए हैं कि नहीं। एक बार एप्लीकेंट का अप्रूवल आ जाता है तो उसके बाद पेमेंट डिमांड करता है opening bank एप्लीकेंट से और एप्लीकेंट पेमेंट करता है opening bank को। तो यहाँ पे हमारा फिफ्थ स्टेप हो गया था ये वाला। सिक्स्थ स्टेप में डॉक्यूमेंट्स भेज के पेमेंट डिमांड करी गई। सेवेंथ स्टेप के अंदर डॉक्यूमेंट्स का अप्रूवल लिया गया लिया गया एप्लीकेंट से। एट्थ स्टेप के अंदर पेमेंट करी गई, एप्लीकेंट ने opening bank को करी। उसके बाद opening bank वापस से पेमेंट कर देता है नाइन्थ स्टेप के अंदर negotiating bank को। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अलग अलग कलर कोड किया है। तो यहाँ पे आप LC की मूवमेंट ब्लू कलर से देख सकते हैं। यहाँ पे रिक्वेस्ट की गई है LC की, फिर LC को इशू किया गया है। यहाँ पे LC को ओपन करना भी बोलते हैं इसको। तो opening bank जो है वो LC को ओपन कर रहा है, राइट। फिर ये LC एडवाइजिंग बैंक के पास पहुंच गया और ये सेलर के पास पहुंच गया LC, राइट। उसके बाद डॉक्यूमेंट्स का जो मूवमेंट है वो आप देख सकते हैं ऑरेंज कलर से मार्क्ड है। पहले negotiating bank के पास पहुंचे, उसके बाद opening bank के पास, उसके बाद एप्लीकेंट के पास। पेमेंट जो हो रही है वो एप्लीकेंट से opening bank को हो रही है और फिर उसके बाद negotiating bank को हो रही है और negotiating bank ने पहले ही बेनिफिशियरी को पेमेंट कर दी थी। अब जैसा मैंने पहले कहा कि ये जो negotiating bank है और एडवाइजिंग बैंक है ये सेम भी हो सकते हैं। तो इस तरीके से पूरा प्रोसेस काम करता है Letter of Credit का। और यहां पे जो गुड्स शिप हुए थे मीनवाइल ये डिलीवर हो जाएंगे एप्लीकेंट को और बायर को अपने गुड्स मिल जाएंगे और सेलर को अपनी पेमेंट मिल जाएगी। तो पूरी ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगी, दोनों का ट्रस्ट वाला इशू भी खत्म हो जाएगा। अब देखिए कई बार एक और स्टेप इन्वॉल्व हो जाता है। कई बार एडवाइजिंग बैंक सोचता है कि ये जो opening bank है इसकी क्रेडिट रेटिंग इतनी अच्छी नहीं है, ये शायद छोटा बैंक है। तो वो क्या कहता है कि आप किसी बड़े बैंक से जिसकी क्रेडिट रेटिंग काफी अच्छी है वहां से एक Guarantee लेके आइए। तो कई बार कोई बड़ा बैंक एक Guarantee देता है कि opening bank के Letter of Credit इशू करने पे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अगर opening bank किसी केस में डिफॉल्ट करता है Letter of Credit के ऊपर तो हमारी Guarantee है और कंफर्मिंग बैंक उस केस में लायबल होगा पूरी पेमेंट करने के लिए। तो इस तरीके से कंफर्मिंग बैंक को भी, एक एक्स्ट्रा बैंक को भी इन्वॉल्व किया जा सकता है। तो ये हो गया पूरा का पूरा वर्किंग Letter of Credit का। अब हम इंपॉर्टेंट फीचर्स देख लेते हैं Letter of Credit के। तो Collateral और Charges की पहले बात करते हैं। तो जब भी कोई LC इशू करता है वो कोई भी बैंक Collateral के अगेंस्ट इशू करता है, जो भी ओपनिंग या issuing bank होता है। Collateral का मतलब है कोई भी बैंक डिपॉजिट को या एफडी को एज अ सिक्योरिटी रखा जाता है। बैंक हमेशा एक फीस भी चार्ज करता है Letter of Credit इशू करने के लिए। अब ये जो फीस है ये डिपेंड करती है कि किस तरीके का Letter of Credit इशू हो रहा है। तो अब ये Letter of Credit के जो टाइप्स हैं ये मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा, तो आप मेरा नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिएगा। फिर बेसिकली ये एक फंडामेंटल कंसेप्ट है International Trade का। तो अब कहीं क्योंकि International Trade के अंदर एक दूसरे को नहीं जानते हैं बायर और सेलर, जैसा मैंने पहले भी कहा था, तो वहां पे ट्रस्ट इश्यूज होते हैं। इसी वजह से इंटरनेशनल गाइडलाइंस इशू की जाती हैं। International Chamber of Commerce Letter of Credit के लिए भी गाइडलाइंस इशू करता है। तो आईसीसी इसकी मेन बॉडी है।
उसके बाद LC की करेक्टनेस बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैं हाईलाइट कर देता हूं। देखिए अब LC के अंदर क्योंकि खाली डॉक्यूमेंट्स एक्सचेंज हो रहे हैं, यहां पे कोई गुड्स एंड सर्विसेज एक्सचेंज नहीं हो रहे हैं, तो यहां पे जितने LC की जो अंदर लिखा गया है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि नेम ऑफ सेलर, डेट क्या है exactly, issuing date, exact amount कितना है Letter of Credit का, प्रोडक्ट नेम क्या है, क्वांटिटी क्या है, बाकी की डिटेल्स क्या है, एकदम प्रिसाइज और क्लियर होनी चाहिए, कोई स्पेलिंग मिस्टेक भी नहीं होनी चाहिए। अगर किसी भी तरीके की छोटी मोटी मिस्टेक भी होती है, कोई मिसस्पेलिंग हो जाती है, सेलर का नाम के अंदर ए मिसिंग हो जाता है, ई मिसिंग हो जाता है, ए की जगह ई हो जाता है, या फिर प्रोडक्ट का नाम में पूरा ठीक से नहीं लिखा गया है, आधा अधूरा नाम लिखा गया है, या स्पेलिंग मिस्टेक हो जाती है, या फिर शिपिंग टाइम पे नहीं करी गई, एग्जैक्टली जो डॉक्यूमेंट के अंदर लिखी गई थी उस दिन एग्जैक्टली शिपिंग नहीं की गई, तो इन सारी छोटी बातों पे भी बैंक्स पेमेंट नहीं करेंगे LC के हिसाब से, तो एक नया LC बनवाना पड़ेगा। और all, all parties in LC deal in documents and not goods and services. आपने देखा कि जो हमने पूरा प्रोसेस देखा था उसके अंदर खाली डॉक्यूमेंट्स का प्रोसेस हो रहा है, वहां पे गुड्स एंड सर्विसेज से एक्चुअली बैंक्स को कोई मतलब नहीं है। तो LC बेसिकली अगर डॉक्यूमेंट्स ठीक हैं तो पेमेंट रिलीज हो जाएगी, it's as simple as that. तो पेमेंट जो है वो किसी तरीके का कोई गुड्स या सर्विस के अंदर डिफेक्ट हो जाता है उस पर डिपेंड नहीं करती है। तो यही मैंने पहले भी कहा कि डॉक्यूमेंट्स अगर ठीक हैं तो पेमेंट बैंक कर देगा, तो इसकी कोई गारंटी नहीं है कि गुड्स के अंदर कोई डिफेक्ट आता है या फिर पूरा सामान नहीं आता है, तो वो बेसिकली लायबिलिटी बैंक की नहीं है, वो बायर और सेलर आपस में उसको सॉल्व करेंगे या जिस तरीके से भी वो रिजॉल्व करना चाहते हैं। तो इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप Letter of Credit के अंदर एग्जैक्टली अपनी सारी स्पेलिंग वगैरह चेक कर लें और सारे डिटेल्स जो हैं वो पहले से ही चेक कर लें जब issuing bank इशू कर रहा है Letter of Credit को या उसको ओपन कर रहा है। तो एज अ बायर भी आपको चेक करना चाहिए, एज अ सेलर भी आपको Letter of Credit के अंदर सारी डिटेल्स चेक करनी चाहिए, उसके पहले आपको गुड्स को शिप नहीं करना चाहिए। अब हम देखते हैं कि क्या Advantages हैं Letter of Credit की बायर के लिए या सेलर के लिए। पहले सेलर की बात कर लेते हैं। तो जैसा हमने पहले डिस्कस किया कि प्रोटेक्शन मिल जाता है, अगर बायर पेमेंट डिफॉल्ट करता है तो बैंक की Guarantee है ही, बैंक आपको पे जरूर करेगा। उसके बाद प्रोडक्शन रिस्क आपका कम हो जाता है, क्योंकि अगर मान लीजिए एकदम से कैंसिल कर देता है, लेकिन Letter of Credit अगर ऑलरेडी इशू हो चुका है तो बायर कुछ नहीं कर सकता है, उसको आपसे सामान लेना ही पड़ेगा। तो एकदम से क्वांटिटी आप मान लीजिए कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है आपकी, तो आपको कोई प्रोडक्शन का रिस्क नहीं होगा अगर आपकी कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है तो। फिर बायर की बात कर लेते हैं, बायर को क्या Advantages हैं? डेफिनेटली कि गुड्स आपको टाइम पे रिसीव हो जाएंगे, राइट, तो एक सर्टेनिटी है आपको गुड्स 100% रिसीव होंगे।
उसके बाद LC बेसिकली आपकी सॉल्वेंसी को शो कर देता है, जैसे कि आप बिजनेस में हैं और ये आपका बिजनेस की अच्छी स्टैंडिंग को शो कर रहा है एक तरीके से, क्योंकि बैंक आपके ऊपर एक क्रेडिट रिस्क लेने को तैयार है। उसके बाद आपको एक तरीके का छोटा क्रेडिट मिल जाता है, आपको एकदम से इनिशियल पेमेंट नहीं करनी होती है, तो वो भी एक थोड़ा सा बर्डन कम हो जाता है। मान लीजिए आपके पास इमीडिएटली कुछ पेमेंट नहीं है करने के लिए, तो आपको थोड़ा सा टाइम मिल जाता है। तो I think मैंने सारे मेजर पॉइंट्स कवर कर लिए हैं Letter of Credit से रिलेटेड। हमने देख लिया कि पूरा मैकेनिज्म किस तरीके से काम करता है, उसके इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या हैं Letter of Credit के, और इसके Advantages क्या हैं सेलर को और बायर को। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में Letter of Credit के टाइप्स के बारे में बात करूंगा, तो आप वो वाला वीडियो जरूर देखिएगा। उसमें हम देखेंगे कि किस किस तरीके के Letter of Credit होते हैं और किन जगहों पे कैसे सिचुएशंस में यूज करने चाहिए।
तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप अपने विचार शेयर करना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या इस चैनल से रिलेटेड, तो नीचे कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। इनफैक्ट आप टॉपिक भी सजेस्ट कर सकते हैं फ्यूचर वीडियोस के लिए। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। मैं हर रोज फाइनेंस के इसी तरीके के इंफॉर्मेटिव वीडियोस इस चैनल पे शेयर करता रहता हूं, तो आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे से सब्सक्राइब करके अपने फोन में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक सीखते रहिए, कमाते रहिए और हमेशा की तरह खुश रहिए।